नमस्कार, आप देख रहे हैं next9sports और स्वागत है आपका हमारे खास अपडेट में। मैं हूं आपके साथ अभिलाष। भारत और australia के बीच एक बॉक्सिंग डे टेस्ट मैच की जो शुरुआत हुई थी उसको अंजाम देने का टाइम आ गया है। अब भारत फिलहाल जो है वो पूरी तरह से अपने कब्जे में कर चुका है बॉक्सिंग डे टेस्ट मैच। हालांकि पैट कमिंस और नाथन लायन ने थोड़ा सा हार टालने की कोशिश की, लेकिन जिस तरह से टीम india का प्रदर्शन रहा है वो देखकर तो यही लगता है कि भारतीय टीम इस टेस्ट मैच को जीत रही है। बहरहाल पूरे दिन भारत ने करीब आठ विकेटें australia की गिराई और भारत की खुद भी जो है तीन विकेटें गिरी, तो करीब ग्यारह विकेटें गिरी हैं आज चौथे दिन। और पांचवें दिन का जो खेल होगा वो बहुत अहम होने वाला है, क्योंकि भारतीय टीम जीत दर्ज कर लेगी तो फिर शायद एक अलग देख, देखने को मिलने वाला है चरम, क्योंकि यहाँ पर अब फिर चौथा टेस्ट मैच सिडनी में होगा जो डिसाइडर होगा। लेकिन टीम india की तारीफ तो हर किसी ने की है, बल्लेबाजी की की है, गेंदबाजी की की है, लेकिन अब यहाँ पर उनकी तारीफ की है टीम india के पूर्व कप्तान और विश्व चैंपियन कप्तान रह चुके कपिल देव ने। जी हाँ, खबरों की माने तो कपिल देव ने साफ तौर पर कहा है कि भारतीय टीम जो है इतना दम रखती है कि वो australia को इस बार तीन एक से हरा सकती है। कपिल देव ने कहा कि भारत का गेंदबाजी आक्रमण फिलहाल दुनिया का सबसे बेहतरीन गेंदबाजी आक्रमण है और ये बीस विकेटें निकालने की टेस्ट मैच में पूरा हुनर रखते हैं और जिस तरह की गेंदबाजी भारतीय टीम कर रही है उससे कहना गलत नहीं होगा कि टीम india जो है वो एक बेहतर राह की ओर चल पड़ी है। मोहम्मद शमी, जसप्रीत बुमराह और ईशांत शर्मा के टीम में रहने से कहीं ना कहीं टीम को एक बेहतरीन पेस अटैक मिलता है। वहीं साथ में रविंद्र जडेजा के रहने से या फिर स्पिनर के रहने से एक अलग संतुलन मिलता है। तो कहीं ना कहीं भारत को पूरा एहसास है कि जीत हो रही है, लेकिन तीन एक से जो प्रेडिक्शन दे दी है कपिल पाजी ने वो कुछ सोच कर ही की होगी, क्योंकि मेलबर्न टेस्ट हम जीत रहे हैं, सिडनी में हमारा रिकॉर्ड इतना ख़राब नहीं है। पंद्रह साल पहले सिडनी में हमने सात सौ रन से ज़्यादा बनाए थे, उसमें सचिन तेंदुलकर ने दो सौ इकतालीस not out score किया था और वो टेस्ट मैच भारत जीतते जीतते ड्रॉ हो गया था, क्योंकि australia की बल्लेबाजी अच्छी हो गई थी दूसरी पारी में। लेकिन कहीं ना कहीं अब भारत के लिए इम्पॉर्टेंट है कि वो यहाँ पर फटाफट क्रिकेट खेले, क्योंकि आप अगर अपनी टेल को आउट नहीं कर पाओगे, australia की टेल को आउट नहीं कर पाओगे, तो शायद सिडनी में भी फिर यही दिक्कत आएगी, क्योंकि टेल ने ही आज भारत का खेल बिगाड़ा है। एक सौ छिहत्तर पर सात से दो सौ अट्ठावन पर आठ है, तो आप लगा सकते हैं अंदाज़ा कि अगले बयासी रनों पर भारत एक ही विकेट गिरा पाया, टेल को आउट नहीं कर पाया। हालांकि भारत के पास राहत की खबर यह है कि नया गेंद उनके साथ है, अगर मॉर्निंग में थोड़ा सा खेलने को मिलता है, एक सेशन भी भारत को मिलता है, तो शायद भारत बहुत जल्द australia को जो है समेटने में कामयाब होगा। तो फिलहाल इस खास अपडेट में इतना ही। कपिल पाजी ने जो कहा है तीन एक से जीता, हम भी उम्मीद करते हैं भारत तीन एक से जीते। अब देखना होगा कि क्या भारत तीन एक से जीतता है या नहीं।